Cricket World Cup के 48 सालों के इतिहास में यह पहली बार था कि Australia क्रिकेट टीम अपने World Cup के आखिरी के चार मैचेस हार गई लगातार। साल उन्नीस के बाद यह पहला साल था जब ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम World Cup के पहले दोनों मैचेस हार गई, फर्स्ट टाइम। और इसका असर यह हुआ कि वो Australia जिसे दुनिया के तमाम क्रिकेट एक्सपर्ट और फैंस टेबल टॉपर के तौर पर देख रहे थे, वो टॉप तो करती है लेकिन नीचे से नंबर दो। केवल अफगानिस्तान उसके नीचे है, उसके अलावा दुनिया की जितनी भी टीमें हैं वो सब उसके ऊपर आ चुकी हैं और साउथ अफ्रीका तो फिलहाल नंबर वन पोजीशन पर मौजूद है। कमाल की मतलब ये आ, मैच रहा। साउथ अफ्रीका ने फुल डोमिनेट किया और Australia इस मैच में चारों खाने चित रही, ना गेंदबाजी, ना बल्लेबाजी, ना उनकी फील्डिंग और ना उनका कमिटमेंट, डेडिकेशन, जिसे आप कहते हैं ना शोल्डर्स डाउन कर देना। हालांकि तमाम क्रिकेट एक्सपर्ट अभी भी ये कह रहे हैं कि ये Australia को उस जगह पर घाव किया गया है जहां से वो पलटकर बहुत गंदा वापस करते हैं। वो दुनिया की हर टीमों को दर्शाते हैं कि हम Australia क्यों रहे। शोएब अख्तर से लेकर तमाम लोगों का यह मानना है, कई खिलाड़ी ऐसे भी हैं जिनका यह मानना है कि इस Australia में वो दमखम नहीं है कि वो पलट कर आपको देगी, क्योंकि इस Australia को इंडिया ने भी 200 रन के अंदर ऑल आउट किया था और इस Australia को साउथ अफ्रीका ने भी 177 बॉल आउट किया था। हालांकि Australia के छह विकेट तो 70 पर चले गए। इस मैच ने Australia को ऐतिहासिक सदमा दिया, माइनस वन पॉइंट एट फोर सिक्स। यार ये रन रेट Australia का है, मतलब इस Australia को हम नहीं जानते। Australia के बारे में चर्चित है कि Australia लड़ना जानती है, वो पलट कर वार करना जानती है, वो आपको मैच देती नहीं आसानी से, वो लड़ती रहती है। लेकिन इस Australia में वो दिख नहीं रहा कि वो लड़ती रहती है। ये Australia एक हारी हुई Australia लग रही है। हालांकि आ, फिर मैं कह रहा हूं, बहुत सारे लोगों का कहना है कि Australia कमबैक करेगी और आगे आने वाले मैचेस में बड़े बड़े फेंटे लगाएगी। लेकिन इस मैच में Australia की किस्मत जो है वो भी उनसे रूठी हुई थी, क्योंकि दो डिसीजन ऐसे हुए जिसको लेकर बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे थे। एक steve smith का, क्या स्मिथ आउट थे या वो बॉल जो थी वो लेग स्टंप से बाहर जा रही थी, टेक्नोलॉजी को लेकर सवाल, क्योंकि था तो टेक्नोलॉजी। स्मिथ पूरी तरह से भरोसे में थे कि वो आउट नहीं है, वो बता रहे थे बार बार, बॉल लगती उन्होंने कहा कि ऐसे निकल गई। लेकिन जब थर्ड अंपायर ने देखा और बॉल जो है बॉल ट्रैकिंग से जाकर लेग स्टंप पर लगती और अंपायर डिसीजन की वजह से आउट दिया था, सो वहां पर एवरीबडी वाज शॉक्ड। मतलब steve smith के चेहरे से हवाइयां उड़ रही थी। अंपायर ने तो कह दिया भैया आउट है, गुलाबी पहनकर, लेकिन लाबुशेन सामने खड़े थे, वो शॉक थे। इवन बाद में दिखाई पड़ा स्मिथ अंदर ड्रेसिंग रूम में गए, बार बार प्लेबैक करके देख रहे थे, वो शॉक थे। अंपायर को उन्होंने देखा कि यार ये कैसे आउट हो गया। एंड सेम कहानी स्टोइनिस को लेकर थी। स्टोइनिस के जो बॉल लगकर आउट दिया गया था, क्या वो बॉल हाथ में लगी थी? एक साइड से तो दिख रहा था, दूसरी साइड से दिखा नहीं था। और ज्यादातर लोगों का यह मानना है कि marcusstoinis आउट थे या नहीं थे। हालांकि फर्क, marcusstoinis इस डिसीजन को लेकर खुश नहीं थे, अंपायर से थोड़ी बहस भी उन्होंने की और उनका यह मानना था कि उनका हाथ नहीं लगा था जब बॉल ने कांटेक्ट किया था।
नेवर नो मतलब ये कुछ फैसले ऐसे हैं जिनको लेकर विवाद बढ़ेगा। खबर तो ये भी आ रही है कि स्टोइनिस या Australia जो है इस मामले को लेकर आईसीसी के पास जाएंगे और अंपायरिंग के स्टैंडर्ड को और बेहतर करने की मांग करेंगे। अब आईसीसी इस पर क्या फैसला लेती है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन कहानी ये है कि Australia 177 पर ऑल आउट हो जाती है, पांच बार की चैंपियन है, 134 रनों से उसकी करारी हार होती है, जो World Cup के इतिहास में रनों के हिसाब से Australia की सबसे बड़ी हार है। Australia कभी भी किसी World Cup में इससे बुरी हार नहीं हारी है रनों के हिसाब से, और इसके लिए Australia को बुरा लगना चाहिए और Australia के लिए आपको बुरा लगना चाहिए कि यार एक बड़ा कंपटीशन जो है वो क्यों ऐसा कर रहा है और Australia जिस पोजीशन पर है वहां वो डिजर्व नहीं करती। लेकिन इस मैच में और क्या खास था, इस मैच में Australia की फील्डिंग बहुत खराब थी यार, आप पांच छह कैचेस जो है आ, वो नहीं छोड़ सकते हैं। इस मैच को देखने के बाद हमें लग रहा था और हम सवाल पूछ रहे थे अपने मन से कि भाई आ, आप Australia ही है ना यार, मतलब Australia ऐसी नहीं देखी हमने, इस तरह से नहीं देखी हमने। Australia को हमने डोमिनेट करते हुए देखा, Australia का हमने खौफ खाते हुए देखा, लेकिन वो खौफ इसलिए नहीं क्योंकि रबाडा छा गए, आठ ओवर तैंतीस रन तीन विकेट, मार्को जेंसन पहले बल्लेबाजी और उसके बाद दो wicket, important wicket, Tabraiz Shamsi सात आठ ओवर। इस मैच में Australia ने एक चेंज किया था, वो लेकर आए थे marcusstoinis को। अब स्टोइनिस जो है वैसे वो बड़े प्लेयर हैं, कई मैचेस जिताए हैं, लेकिन Australia की प्रॉब्लम ये कि उनके पास कोई स्पिनर अच्छा नहीं है, लेकिन स्पिनर है नहीं उनके पास। मैक्सवेल जो पार्ट टाइम स्पिनर हैं वो फुल टाइम स्पिनर हो गए हैं, जैम्पा जो फुल टाइम स्पिनर हैं वो चल नहीं पा रहे हैं, एक को बाहर भेज दिया है। नेथन लायन कह रहे हैं व्हाट्सएप ग्रुप में कि भैया मुझे बुला लो। marcusstoinis को कैमरन ग्रीन की जगह लाया गया है जिनका एवरेज सिर्फ उन्नीस का है। marcusstoinis ने साल दो हज़ार उन्नीस से अड़तीस मैचेस में छह सौ चौरासी रन बनाए हैं, दो ओवर उनसे कराए गए, स्ट्राइक रेट उनका उन्नीस का है। तो उनके आउट होने पर हंगामा तो हुआ, लेकिन क्या उतना हंगामा होना चाहिए था? क्या वही मैच का फैक्टर था? steve smith अगर नॉट आउट होते तो शायद वो फैक्टर होता, क्योंकि उनके दो तीन चौके, दो चौके जो थे वो जबरदस्त थे, मुझे लगा कि वो फॉर्म में है, लेकिन और वो बवाल काटेंगे भी आगे देखिएगा, पक्का कह रहा हूं मैं आपको, मैं एक दो मैचेस के बाद steve smith किसी मैच में बवाल काटेंगे, वो एक अलग प्लेयर है, उनका माइंडसेट अलग है। लेकिन Australia ने जो सत्तर पे छह विकेट गिराई, ये बीते एक साल की कहानी है। इंडिया के सामने सत्रह मार्च को वो उनसठ रन पर आठ विकेट गिरा देते हैं, बाईस मार्च को इंडिया के खिलाफ वो साठ रन पर आठ विकेट गिराते हैं, आ, फिर बारह सितंबर को साठ रन पर आठ विकेट में गिरते हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ, फिर सत्रह सितंबर को उनहत्तर फॉर एट विकेट उनके गिरते हैं उनहत्तर पे आठ, उसके बाद इंडिया के सामने चालीस पर पांच विकेट गिरते हैं चौबीस सितंबर को, और आठ अक्टूबर को फिर इंडिया के सामने अस्सी पे सात, और आज फिर उनका सत्तर पे छह। सो बीते एक साल में ये आ, सातवीं Australia के तमाम फैंस थे जो आज इनकी आंखों में हमने आंसू देखे और वो बताने के लिए काफी थे, मतलब और हो भी क्यों ना यार, आपके पास अगर david warner है, आपके पास मिचेल मार्श है, आपके पास steve smith है, आपके पास मैक्सवेल है, आपके पास स्टोइनिस है, आपके पास लाबुशेन है, आई मीन आप नहीं हार सकते, आप नहीं हार सकते। आपके डगआउट में कैमरन ग्रीन जैसा प्लेयर बैठा है, ट्रेविस हेड को आपने अंदर डगआउट में बिठा रखा है। क्या ट्रेविस हेड को मौका मिलेगा? मुझे लगता है अब शायद टाइम आ गया उनको मौका दिया जाए, लेकिन आप किसे हटाओगे? Mitchell Marsh?
ना, पता नहीं, मिचेल मार्श आप गेंदबाजी तो करा नहीं रहे हो, केवल बैटिंग आप हटा सकते हो, एक मैच में आप ट्राई कर सकते हो। मिचेल मार्श अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन आप अगर नहीं चल रहे हैं तो फिर देख लो आप। Warner इंडियन पिचेस पे अभी भी आप एक दो मैच प्रेफर करना चाहोगे, लेकिन Warner तेरह, मिचेल मार्श सात, उन्नीस रन steve smith, पांच रन Stoinis, तीन रन मैक्सवेल। और इंग्लिश क्या बेहतरीन बॉल रबाडा ने उन्हें आउट किया था यार, बेहतरीन बॉल, डंडा जो खड़ा टक, वो देखने वाली बॉल थी। और आज एक्चुअली उनके बॉलर्स ने अच्छी गेंदबाजी की। आप देखिए इंगड़ी निगड़ी ने बेहतरीन गेंदबाजी की, पांच ओवर दो मेडन नौ रन एक विकेट। सो वो जो प्रेशर बनाया था वो आज दिखाई पड़ा। Steve Smith एंड आपके स्टोइनिस, ये दो अनफॉर्चुनेट रहे, लेकिन बाकी जो टीम थी वो अनफॉर्चुनेट नहीं थी, वो नहीं चल पा रही थी। और लगातार मैचेस ऐसे आए हैं जहां पर Australia खराब खेल रही है। भले ही Pat Cummins ने कहा हो कि World Cup आते हैं सारी चीजें फिक्स हो गई, लेकिन out of form Australia Australia नहीं लग रही है। और उसी तरह इस मैच में तारीफ होनी चाहिए साउथ अफ्रीका की। साउथ अफ्रीका यार कमाल का मैच खेल रही है। साउथ अफ्रीका फिलहाल वर्ल्ड की one of the most destructive team बन गई है। अगर आप उनके आखिरी के पांच मैचेस देखेंगे, आज उन्होंने 311 बनाए। हालांकि मुझे बार बार लग रहा था कि ये साढ़े तीन सौ होने चाहिए थे। आखिरी के सात ओवर में उन्होंने सिर्फ 40 रन बनाए थे, तो वो एक दिन रहा। उसके बावजूद दे मैनेज 311। आप सोचिए क्या बैटिंग लाइनअप है। पिछले मैच में श्रीलंका के सामने 428 ठोके थे, उससे पहले Australia के इन्हीं गेंदबाजों के सामने। अगर आप सोच रहे हैं कि इंडिया की कंडीशंस पाटा है, तो अफ्रीका की पिचेस पर 315, 416 और 338 ठोक दिए थे और वो बहुत ज्यादा रन होते हैं। आज तो फैंस मजाक उड़ा रहे थे, लोग पेपर कॉपी लिख गए थे, टीका लगा रहे थे, ये Australia ने कैच छोड़ा, ये कैच छोड़ा, ये कैच छोड़ा, चार हुआ काट दो, फिर कैच छोड़ा, फिर कैच छोड़ा, काट दो, ऐसे चल रहा था। मतलब ये काफी शेमफुल था Australia के लिए और ये Australia को हम नहीं जानते हैं। सो साउथ अफ्रीका अब बीते छह मैचेस में अगले लेवल पे खेल रही है और इस तरह से खेलेगी तो फिर नेक्स्ट लेवल पे टॉप फोर में देख रहे हो ना। उधर अगर आप बात Australia की फील्डिंग करेंगे तो इस World Cup में सबसे घटिया फील्डिंग Australia ने की है। Australia की जो कैच एफिशिएंसी है वो 54% है, यानी 50% ऑलमोस्ट कैचेस वो ड्रॉप कर देते हैं। इंडिया 92 चल रही है, बांग्लादेश 91, नीदरलैंड 83, पाकिस्तान पाकिस्तान 79% है। Australia को चुल्लू भर पानी लेके उसमें नाक रगड़ लेनी चाहिए, इतनी खराब है। England 78, New Zealand 71, South Africa 67, Afghanistan. So कुछ गेंदबाजों ने रिकवरी कोशिश की, जैसे david miller को ड्रॉप किया था मिचेल स्टार्क ने, बाद में बोल्ड मार दिया, लेकिन रिकवरी काफी नहीं थी। खैर अब बात कर लेते हैं मैच को लेकर। क्विंटन डिकॉक यार एब्सोल्युटली ग्रेट ग्रेट, मतलब दो World Cup में बंदे के जीरो शतक थे और आज और पिछले मैच में शतक मारकर first South African, I think second South African जो दो मैचेस में बैक टू बैक शतक मार चुके हैं। कमाल है यार, मतलब तीसरा World Cup उनका, ये लास्ट World Cup है, लखनऊ में खेल रहे थे, लखनऊ उनकी होम कंडीशंस है एंड उन्होंने दिखाया कि वो कितने बड़े प्लेयर है, कितने बड़े प्लेयर हैं। और कितनी कमाल की वो बल्लेबाजी करते हैं। 106 बॉल 109 रन, फालतू शॉट खेलकर आउट हुए, अदरवाइज वो रहते और और लंबा स्कोर जाता। Bavuma साथ निभा रहे थे, पचपन बॉल तैंतीस रन। वान डेर डूसन आज 2000 रन बना लेते हैं, अपने कंप्लीट करते हैं, 45 मैच में बाबर आजम के रिकॉर्ड की बराबरी करते हैं। कमाल के प्लेयर हैं, आज नहीं चले, लेकिन मार्क्रम का शो बताने वाला है कि आगे मैचेस में अगर आप साउथ अफ्रीका से खेलते हैं सो आपको उनसे सावधान होने की जरूरत है। क्लासन थोड़ा मैं डिसअपॉइंट था, 27 बॉल 29 रन, उनको सूट नहीं करता, वरना बुरा नहीं है। Miller फ्लॉप रहे, 13 बॉल 17 रन, आखिरी में अगर वो रहते तो शायद 20 रन का स्कोर अलग होता। मार्को जानसन ने बल्लेबाजी ठीक ठाक की, 22 बॉल 26 रन, शुरू में बहुत डॉट बॉल खाई थी, लेकिन बाद में तीन चौका एक छक्का मारा, कवर कर लिया और 311 टीम पहुंच गई। Australia से गेंदबाजी केवल मैक्सवेल ने अच्छी की थी, बाकी सब नॉर्मल थे। 10 ओवर एक मेडन 34 रन दो विकेट, ये इनका था। बाकी जैम्पा 10 ओवर 70 रन। मैक्सवेल के अलावा मिचेल स्टार्क, Pat Cummins और हेजलवुड, ये भी तीनों काफी। और वहीं अगर आप साउथ अफ्रीकन गेंदबाजों की बात करेंगे तो जमीन आसमान का अंतर है। मतलब लुंगी का जो इकोनॉमी है वो 2.20 है उसी पिच पर, उसी पिच पर। और दो चार ओवर नहीं किए भाई साहब ने, आठ ओवर किए, आठ ओवर दो मेडन अट्ठारह रन विकेट। सो यार आठ ओवर करने के बाद अगर आपकी इकोनॉमी दो की है सो आप समझ सकते हैं कि बॉलिंग साउथ अफ्रीका ने टॉप क्लास की, टॉप क्लास बॉलिंग की है। रबाडा आठ ओवर एक मेडन तैंतीस रन तीन विकेट। केशव महाराज दस ओवर तीस रन दो विकेट। शमसी सात आठ ओवर अड़तीस रन दो विकेट। सो ये शानदार थे। केवल इनके यहां मार्को जो है थोड़े से महंगे साबित हुए थे, हालांकि उन्होंने भी दो विकेट निकाल दिए, बट पूरी टीम शानदार थी और मार्को ने ही शुरुआत की थी। मिचेल मार्श को आउट किया सात रन पर, david warner को लुंगी ने आउट किया तेरह पर। steve smith वाले पे क्वेश्चन है, वो हम फैसला आप पर छोड़ते हैं। लाबुशेन आखिर तक टिके थे, लेकिन महाराज की बॉल पर शिकार हुए 46 पर। He was only fighter, वो और मिचेल स्टार्क, बाकी सब संघर्ष कर रहे थे। बाकी देखिए इंग्लिश पांच पे बोल्ड हुए, बेहतरीन गेंद थी, क्या गिरी क्या डंडा उखाड़ा, मतलब वो I think ball of the match थी, ठक डंडा उखड़ गया और इंग्लिश को हिंदी में लगा कि मामला गड़बड़ हुआ। Maxwell, Keshav Maharaj caught and bowled, यार मैक्सवेल क्या कर रहा है, सत्रह बॉल तीन run, that's not Glenn Maxwell, सत्रह बॉल तीन रन, ऐसे मैक्सवेल नहीं खेलते, हम नहीं जानते ये कौन से Australia कौन से मैक्सवेल है। स्टोइनिस चार बॉल पांच रन और उसके बाद स्टार्क सत्ताईस, कमिंस ने थोड़ी बहुत शॉट लगाए, बाईस रन बनाए, लेकिन पूरी टीम सत्तर पे all out. And I think ये Australia वो Australia नहीं है। क्या ये Australia कमबैक करेगी? क्या ये परेशान?